एक सफिशिएंट मात्रा में फैट का हमारी बॉडी में होना बहुत ही ज़रूरी है। जिस तरह से लोग प्रोटीन के बारे में पूछते रहते हैं कि प्रोटीन मुझे कहाँ से मिलेगा, फैट के बारे में नहीं पूछते। उसका बहुत बड़ा रीज़न ये है कि एक तो प्रोटीन बनाने वाली, प्रोटीन सप्लीमेंट्स बनाने वाली बहुत सारी कंपनियाँ जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा एडवर्टीजमेंट किया जाता है और लोगों के दिमाग में बैठाया जाता है कि प्रोटीन हमारे लिए कितना ज़रूरी है। अगर हम फैट की बात करते हैं तो फैट जो है वो डॉक्टर्स भी हमें दूर करता है फैट से कि आपको दिल की बीमारी हो जाएगी, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, आपका ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाएगा, इसलिए लोग इससे डरते भी हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप, जो मैं कुछ आपको तेल बताऊंगा, अगर आप वो तेल रोज पीते हैं तो वो इतना कमाल करेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। अगर वो तेल, वो ऑयल आप रोज पीते हैं, आपका दिमाग तेज होगा, बुढ़ापे तक भी आपकी याददाश्त कभी जाएगी नहीं। आप देखते हैं कि जब ओल्ड एज होती है, उम्र बढ़ती है, तो लोगों की याददाश्त, उनकी मेमोरी लॉस होने लगती है। कभी भी आपकी मेमोरी लॉस नहीं होगी, आपका ब्रेन हमेशा तेज काम करेगा, आपके कभी हाथ पैर नहीं कांपेंगे। जैसे आप देखते हैं कि जो लोग ए ओल्ड एज होने लगती है तो उनके हाथ पैर कांपने लगते हैं, वो कभी हाथ पैर नहीं कांपेंगे। आपने बहुत सी फीमेल को देखा होगा कि उनका मूड स्विंग्स होता है, बहुत चिड़चिड़ापन आता है, बहुत गुस्सा आता है, वो फैट भी उसका एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। तो अगर आप फैट लेते हैं तो कभी आपका मूड स्विंग्स नहीं होगा, गुस्सा नहीं आएगा, चिड़चिड़ापन नहीं आएगा। तो अगर आप फैट लेते हैं तो ये बीमारी आपको कभी नहीं होगी, जैसे डिप्रेशन, पार्किंसन की प्रॉब्लम, डिमेंशिया, अल्जाइमर और माइग्रेन की दिक्कत और हेडेक, ये सब नहीं होंगी। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि फैट क्यों ज़रूरी है, बच्चों और बड़ों को कितना फैट लेना चाहिए, कौन सा फैट और कब लेना चाहिए और ये कहाँ से मिलेगा, ये सब इस वीडियो में जानते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं हूं MANAS SAMARTH और जैसा मैंने बताया कि फैट की हमारी बॉडी में कितनी ज़रूरत है, लेकिन डॉक्टर्स के डर की वजह से हम लोग ने फैट लेना बंद कर दिया है। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं आपको देता हूं। सबसे पहले जानेंगे कि फैट हमारी बॉडी में क्यों ज़रूरी है। देखिए, हमारी बॉडी में जो कोलेस्ट्रॉल होता है, ट्राइग्लिसराइड होता है, विटामिन डी होता है, ये हमारी बॉडी खुद बनाती है। लेकिन ये जो फैटी एसिड होता है, ये फैटी एसिड हमारी बॉडी खुद नहीं बनाती। और फैटी एसिड जो है एक मोस्ट क्रूशियल मॉलिक्यूल है जो कि हमारे ब्रेन को बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। बिना फैटी एसिड के हमारा ब्रेन जो है वो बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं दे सकता, इतना इंपॉर्टेंट है। और ये बाहर से ही लेना पड़ता है क्योंकि हमारी बॉडी इसको नहीं बनाती है। तो ये जो फैटी एसिड है ये कहाँ से मिलता है? ये सिर्फ और सिर्फ फैट से मिलता है, इसलिए हमारी बॉडी में फैट इतना ज़रूरी है। इसके अलावा हमारी बॉडी की एनर्जी जो है फैट से आती है। कभी आपने देखा अगर किसी ने एक दो दिन का फास्ट रखा, व्रत पे है, तो व्रत में आप कुछ भी नहीं खा रहे, उसके बावजूद भी आपको एनर्जी मिल रही है। वो कहाँ से एनर्जी मिलती है? वो फैट, क्योंकि हम वो फैट जो है हमारी बॉडी के अंदर डिपॉजिट होता है और जब ज़रूरत होती है बॉडी को तो वो उसको एनर्जी में कन्वर्ट करके आपको एनर्जी देती है। इसके अलावा ये हमारे बीपी और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती है, हमेशा कंट्रोल में रखती है और बॉडी के जितने भी ग्लैंड्स है उसको लुब्रिकेशन देती है, क्योंकि जिस तरह से बिना लुब्रिकेशन के मशीन नहीं चलती, उसी तरह बिना लुब्रिकेशन के हमारी बॉडी के ग्लैंड्स प्रॉपर हार्मोन्स रिलीज नहीं करते। तो ये जो हमारी बॉडी के ग्लैंड्स हैं, ये प्रॉपर हार्मोन्स कब रिलीज करेंगे? जब प्रॉपर लुब्रिकेशन होगा। अगर वहाँ पर ड्राइनेस होगा तो वो हार्मोन्स रिलीज नहीं करेंगे, इसलिए बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा हार्मोनल इम्बेलेंस जो आता है वो इसी से, फैट से ही ठीक किया जाता है। ये भी एक उसका पार्ट है। इसके अलावा विटामिन ए, विटामिन ई और विटामिन डी, ये तीनों का एब्जॉर्प्शन जो है वो फैट के बिना नहीं हो सकता, क्योंकि ये तीनों के तीनों फैट सॉल्यूबल हैं। बिना फैट के ये कभी भी एब्जॉर्ब नहीं हो सकते। अगर आप कितना भी विटामिन डी के जो सैशे खा लो, कितनी भी टैबलेट खा लो, लेकिन अगर वो फैट के साथ नहीं है और फैट नहीं है तो उसका एब्जॉर्प्शन नहीं हो सकता। तो फैट की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है। इसके अलावा जैसे आप जानते हैं कि हमारा ब्रेन में जो है 60 परसेंट फैट होता है, जो हमारा ब्रेन है 60 परसेंट फैट है। तो फैट यहाँ कितना ज़रूरी है, क्योंकि ब्रेन एक ऐसा पार्ट है कि अगर ब्रेन नहीं है तो हम कुछ भी नहीं है। तो आप सोच लीजिए कि फैट कितना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो ब्रेन के न्यूरॉन्स हैं उसके डेवलपमेंट के लिए भी फैट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। हमारी बॉडी के जितने भी सॉफ्ट ग्लैंड्स हैं उनकी फंक्शनिंग के लिए इसकी बहुत ज़रूरत होती है और ये सेल्स ग्रोथ में सपोर्ट करता है। तो इतनी सारी जो काम है इस फैट के हैं और इतनी सारी ज़रूरत इस फैट को है, तो आप समझ गए होंगे कि कितना ज़रूरी और कितना इंपॉर्टेंट है ये हमारी बॉडी के लिए। तो अब हम जानते हैं कि कौन सा फैट जो है वो लेना चाहिए और कब तक लेना चाहिए। देखिए, हमें लेना चाहिए ऑयल, क्योंकि ऑयल एक ऐसा फैट है जो कि बहुत ही अच्छा है, जिसको गुड फैट बोलते हैं, और इसमें मिलावट भी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी वो मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा लेना है ताकि उसमें आपको मिलावट ना मिले। बाकी में बहुत सारा मिलावट मिलती है, जैसे दूध आ रहा है, दूध में इतनी सारी मिलावट, तो उसके थ्रू फैट लेना बड़ा मुश्किल है। तो यहाँ पर आपको ऑयल लेना है, ऑयल बहुत अच्छा गुड फैट है, वो कच्ची घानी बुल ड्रिवन, ये ऑयल आपको लेना है, कच्ची घानी बुल ड्रिवन, जिसका आरपीएम 16 से 18 से कम होना चाहिए। यानी कि जिस ऑयल का आरपीएम 16 18 आरपीएम मतलब रोटरेट पर मिनट, जब हम तेल निकालते हैं तो वो जो घानी घूमती है, तो वो अगर आप 18 से ज़्यादा एक मिनट में घूमती है तो समझिए उस ऑयल के अंदर फ्री रेडिकल्स आएंगे और वो ऑयल गर्म हो जाएगा, उसके अंदर फ्री रेडिकल्स रेडिकल्स आएंगे और वो हमारी बॉडी में सिर्फ और सिर्फ टॉक्सिन पैदा करेंगे, जहर पैदा करेंगे, जो कि बहुत ही नुकसानदायक है। तो हमें वो तेल लेना है जिसका आरपीएम 16 से कम हो, 18 से कम हो। आप कोशिश कीजिए कि 16 से कम हो। और वो एक बुल ड्रिवन जो कि कच्ची घानी बुल ड्रिवन जो है उसका जो आरपीएम है वो केवल टू टू फोर होता है, दो तीन चार इससे ज़्यादा वो नहीं होता। यानी कि वो जो बैल वो घूमता है वो एक मिनट में दो से चार से ज़्यादा रोटेशन नहीं ले सकता। ये जो आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये ये मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें ये ये बैल है और ये कच्ची घानी जो ये लकड़ी का है और यहाँ पर तेल निकल रहा है। इसका प्रेशर पड़ता है जब हम यहाँ बैठते हैं, बैठने से प्रेशर पड़ता है और इससे फिर वो तेल निकलता है। इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, लाखों लोगों ने इस वीडियो को अप्रिशिएट किया और देखा है। आप भी ज़रूर देखिए, आपको इससे बहुत फायदा होगा, तेल के बारे में बहुत कुछ आप जानेंगे। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा पांच ऑयल। ये जो पांच ऑयल है ये आपको लेने हैं। इस पांच में से आप कोई तीन भी ले सकते हैं, यानी कि पांच है, लेकिन आपको तीन भी मिले तो तीन भी ले सकते हैं, लेकिन पाँचों ले लें तो बहुत अच्छा, तीन भी ले लें तो भी बहुत अच्छा है, जितने मिल जाए उतने आप ले सकते हैं। पहला है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल बहुत आसानी से मिलता है, कोकोनट ऑयल ये आपको मिल जाएगा। दूसरा है पीनट ऑयल यानी कि ग्राउंड नट ऑयल यानी कि मूंगफली का तेल, ये भी आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। तीसरा है तिल का तेल यानी कि सेसमे ऑयल, ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा। चौथा है नाइजर बीज का तेल यानी कि नाइजर सीड ऑयल, ये ध्यान रखिए नाइजर सीड ऑयल ये बहुत आसानी से मिलता है, लेकिन मैं कहाँ अवेलेबल है मैं आपको बता दूंगा। तीसरा है सनफ्लावर ऑयल यानी कि कुसुम का तेल, ये सनफ्लावर ऑयल नहीं है यानी कि सूरजमुखी का तेल नहीं है, ये है कुसुम का तेल, ये अलग है, ध्यान रखिएगा। सनफ्लावर ऑयल है, ये सनफ्लावर ऑयल नहीं है, ये है कुसुम का तेल, ये भी आपको मिल जाएगा। तो ये पांचों तेल आपको लेने हैं। अब हम बात करते हैं इस तेल को लेना कैसे है और बच्चों को कितना लेना है और बड़ों को कितना लेना है। ये जो पांच तेल मैंने अब आपको बताया, पांच में से कोई भी तीन ले लें, चार ले लें, पांच ले लें, जितने आपको मिल जाए, पांचों मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है। एक तेल एक हफ्ते सुबह खाली पेट आपको लेना है फ्रेश होने के बाद। जब आप सुबह उठते हैं, आपने फ्रेश हुए, पेस्ट किया, सब कुछ किया, उसके बाद आपको ये ऑयल जो है लेना है। जैसे आपको पांच ऑयल मिले, पहले हफ्ते पहला ऑयल, दूसरे हफ्ते दूसरा ऑयल, तीसरे हफ्ते तीसरा ऑयल, चौथे हफ्ते चौथा ऑयल, पांचवें हफ्ते पांचवा ऑयल और छठे हफ्ते फिर पहला वाला। मीन्स आपको इसको, इस तेल को हर हफ्ते रोटेट कर देना है। और शुरुआत किसी भी तेल से कर सकते हैं, लेकिन फिर उसी सीक्वेंस में आपको चलना है। ये नहीं कि ऑयल, ये वाला ऑयल पहले लेना, दूसरा, कोई भी ऑयल आपसे शुरुआत कर सकते हैं। जैसे पहले आपने नारियल तेल लिया, दूसरे हफ्ते दूसरा लिया, तीसरे हफ्ते तीसरा, चौथे हफ्ते चौथा, पांचवें हफ्ते पांचवा, फिर छठे हफ्ते फिर पहले वाला। तो इस तरह से आपको रोटेट करना है और ये आपको पूरी ज़िंदगी लेना है, क्योंकि हमें हमारी बॉडी को 25 से 30 ग्राम यानी कि 25 टू 30 एम एल फैट की ज़रूरत होती है पर डे। तो ये आप ले सकते हैं, पूरी ज़िंदगी आपको लेना है। और मैं आपको ये गारंटी देता हूं कि इस फैट से आपका कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड कभी भी नहीं बढ़ेगा। नहीं तो आप डर जाएंगे इससे तो ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाएगा, डॉक्टर ही कहता है। इस फैट से कभी भी, इस ऑयल से कभी भी आपको ट्राइग्लिसराइड या कोलेस्ट्रॉल आपका कभी भी नहीं बढ़ेगा। इस तेल को हम बहुत सारे पेशेंट को देते हैं और हमारे मोस्टली पेशेंट ये तेल ज़रूर पीते हैं। ये रोज़ हमें 25 से 30 ग्राम ये फैट लेना चाहिए। बड़ों को कितना लेना है? बड़ों को दो चम्मच यानी कि 10 एम एल यानी कि 10 ग्राम डेली लेना है। बड़ों को कितना लेना है? जो एडल्ट है उनको दो चम्मच 10 एम एल लेना है यानी कि 10 ग्राम लेना है। बच्चों को ज़्यादा देना है, बच्चों को आप तीन से चार चम्मच भी दे सकते हैं, क्योंकि बच्चे जो है उनकी बॉडी डेवलप होती है, ग्रो करती है, तो उनको बहुत ज़्यादा फैट की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो ब्रेन भी भी यूज़ करना है, उनकी बॉडी के ग्लैंड्स को भी यूज़ करना है, तो बहुत ज़्यादा उनको ज़रूरत पड़ती है, तो उन्हें आप ज़्यादा फैट दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि मिलेगा कहाँ से। ये आपको ऑनलाइन अवेलेबल है। ऑनलाइन में आपको ध्यान ये रखना है कि कच्ची घानी बुल ड्रिवन, बुल ड्रिवन मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि तेल की सबसे ज़रूरी चीज़ देखनी ये नहीं है कि वो कच्ची घानी है, ये है, वो है, उसकी सबसे ज़रूरी दे, देना है आरपीएम, कि उसका आरपीएम कितना है। तेल कितना ही अच्छा है, अगर उसका आरपीएम 18 से ज़्यादा है तो समझिए उसके अंदर फ्री रेडिकल्स हैं, फिर वो आपके लिए जहर के समान है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, कच्ची घानी बुल ड्रिवन में बार बार इसलिए बोल रहा हूँ बुल ड्रिवन, क्योंकि वो बैल जो है वो ही रोटेट कर सकता है बहुत कम। दूसरा, जो मशीन से वो तेल निकाला जाता है, कुछ लोग कोल्ड प्रेस बोलते हैं, वुड प्रेस बोलते हैं, ये वो निकालते हैं, लेकिन वो जो कोल्ड प्रेस वुड प्रेस बोलते हैं, वो जो रोटेट होता है वो रोटेशन बहुत ज़्यादा होता है। हालांकि उस मशीन में अगर एक गियर बॉक्स लगाएं तो उसका रोटेशन कम हो, होता है, लेकिन मोस्टली लोग लगाते नहीं है। इसलिए सबसे ज़रूरी ये ध्यान देना है कि उसका आरपीएम 16 से 18 इससे कम होना चाहिए, तभी वो तेल आपके लिए फ़ायदेमंद है। ये आपको नियर बाय भी आप सर्च कर सकते हैं, आसपास के एरिया में भी आपको मिल सकता है अगर कोई ऐसे निकालता हो तो। जैसे वो जो मैंने आपको दिखाया था कि वो जो अगर इस तरह से कोई लगा रखा है जिसने सेटअप और वो निकालता है तो आप उसे तलाश कर सकते हैं और आपको मिल जाएगा। तो ये है गुड फैट, यानी कि ऑयल जो मैंने वो पांच ऑयल बताया, जिसमें तीन ऑयल भी आप लेके आप शुरू कर सकते हैं, आप उसको ले सकते हैं। और ये फैट लेने से, ये ऑयल लेने से आपकी बॉडी में बीमारी की शुरुआत ही नहीं होती, नहीं होगी। जैसे बार बार कहते हैं precaution is better than cure, तो क्यों हम ऐसे काम करें कि पहले बीमार हों और उसके बाद ट्रीटमेंट लेने जाएं। बेटर है कि अभी से प्रिकॉशन लें और इसको यूज़ करें ताकि हम इन सब बीमारियों से बचें, इन सब प्रॉब्लम से बचें। Thank you so much for watching this video. मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। मैं और मेरी टीम कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन का आंसर देने का, आपके क्वेश्चन को रिप्लाई करने का। और आप कब से इस ऑयल को शुरू कर रहे हैं ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। और करने के बाद जैसे जैसे आपको कुछ फ़ायदे दिखते हैं तो आके यहाँ पर कमेंट करिए ताकि और लोगों को भी पता चल सके कि हाँ ये सही चीज़ है और ये हमें शुरू करनी चाहिए। Thank you so much once again. जल्दी मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, तब तक नमस्कार।